besan हमारे किचन में पाए जाने वाला एक बहुत ही कॉमन इंग्रेडिएंट होता है। तो आज हम जानेंगे कि इस वीडियो में कि हम besan का सेवन कैसे कर सकते हैं, कितना कर सकते हैं और वो diabetes के लिए अच्छा हो सकता है या नहीं। अब हम देखेंगे कि besan की न्यूट्रिशनल वैल्यू क्या होती है। लगभग 100 ग्राम besan में 387 कैलोरीज, 58 ग्राम कार्बोहाइड्रेट्स, 11 ग्राम फाइबर और 22 ग्राम प्रोटीन पाया जाता है। इसी के साथ besan में मैग्नीशियम, तांबा, लोहा, मैंगनीज, थायामीन, फोलेट जैसे अनेक विटामिन्स और मिनरल्स भी पाए जाते हैं। besan एक लो कैलोरी फूड है जिसमें कार्बोहाइड्रेट कम होते हैं और प्रोटीन एक अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इसीलिए besan को हम अनेक तरह से अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। besan diabetes फ्रेंडली क्यों है? besan का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 10 होता है, जो उसे लो ग्लाइसेमिक फूड इंडेक्स में लाकर रखता है। इस वजह से besan का सेवन आप नियमित रूप से कर सकते हैं और उसमें पाए गए आवश्यक गुणों का लाभ हम ले सकते हैं। besan हमारे शुगर लेवल्स को तुरंत नहीं बढ़ाता है या हमारे ब्लड शुगर लेवल्स की स्पाइक्स को रोकता है। इसीलिए besan के सेवन से हम अपनी शुगर लेवल्स को नॉर्मल रख सकते हैं। besan में मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। मैग्नीशियम हमारे इंसुलिन सेंसिटिविटी को इम्प्रूव करता है और इंसुलिन रेजिस्टेंस को बढ़ाने में मदद करता है। जैसे हमारे बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस इम्प्रूव होगा, हमारे शरीर के सेल्स ग्लूकोज को ठीक तरह से एब्जॉर्ब कर पाएंगे और हमें अपनी शुगर लेवल्स मेंटेन करने में मदद करेंगे। इसी के साथ साथ besan में फाइबर भी अच्छी मात्रा में मौजूद होता है। ये फाइबर हमें बहुत देर तक भरा हुआ रखता है, जिस वजह से हमें बार-बार भूख नहीं लगती है। besan में मौजूद थायामीन और फोलेट और अन्य विटामिन्स हमारे ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म के उपयुक्त होते हैं, जो हमारे ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म में सुधार लाने में भी मदद कर सकते हैं। तो हम besan का सेवन कब और कितना कर सकते हैं? आप प्रतिदिन besan चाहे तो आप आपके गेहूं के आटे में मिला सकते हैं या आप गेहूं के आटे की जगह पर besan का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप besan को या तो उसकी जगह ब्रेड ऑमलेट यानी ब्रेड पर besan के घोल को डालकर तवे पे उसे सेक लीजिए और एक हेल्दी नाश्ते के रूप में उसका सेवन कर सकते हैं। आप besan का रोल या खांडवी जिसे हम कहते हैं वो भी बना सकते हैं, जो besan, दही और अन्य मसालों से बनती है, जो एक आपके लिए हेल्दी breakfast या मिड स्नैक ऑप्शन है। besan के ढोकले भी एक अच्छा ऑप्शन है, जो आप आइदर breakfast या मिड स्नैक की तरह इसका उपयोग कर सकते हैं। आप besan की roti भी बना सकते हैं, जो आप आपके लंच या आपको अगर ज़्यादा भूख नहीं है तो आप उसे डिनर में ले सकते हैं। आप besan के चीले भी बना सकते हैं, जिसमें आप बारीक कटी हुई सब्जियों को मिला लें और उसे तवे पर चीलों की तरह बना के उसका सेवन नियमित रूप से नाश्ते में कर सकते हैं। प्रतिदिन आप एक से दो चीले या तीन से चार बेसन की बनी हुई रोटियों का सेवन कर सकते हैं। अधिक बेसन के सेवन से क्या नुकसान हो सकता है? वैसे तो बेसन के अधिक सेवन से कुछ नुकसान नहीं होता है, पर अगर आप इसे अधिक मात्रा में सेवन करते हैं तो पाचन रिलेटेड प्रॉब्लम्स जैसे पेट फूलना, इंडाइजेशन, एसिडिटी जैसी चीज़ें आपको हो सकती है। साथ ही हमारे यहाँ बेसन का प्रयोग कई बार तली हुई चीज़ों में ज़्यादा होता है, जैसे बेसन के पकौड़े या बटाटे वड़े। तो अगर आप ऐसी चीज़ों में बेसन का प्रयोग ज़्यादा करते हैं तो इससे आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल्स बहुत बढ़ सकते हैं, जो आपके शुगर और शुगर रिलेटेड कॉम्प्लिकेशंस जैसे हार्ट प्रॉब्लम्स या बीपी के लिए अच्छा नहीं होता है। सो, आपको बेसन का सेवन अगर करना है तो जैसे हमने बताया उस तरह और कम तेल के बनाए हुए रेसिपीज़ के साथ आप करें। बेसन के अन्य हेल्थ बेनिफिट्स क्या होते हैं? क्योंकि बेसन में इनसॉल्यूबल फाइबर अधिक मात्रा में पाया जाता है, जिस वजह से रेगुलेशन होता है हमारे मोशंस में और ठीक तरह से मोशंस पास होने में मदद मिलती है, जिस वजह से कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर होती है। इसी तरह ये फाइबर हमारे कोलेस्ट्रॉल लेवल्स को भी घटाने में हमारी मदद करते हैं। बेसन में मौजूद हेल्दी अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स हमारे बॉडी में मौजूद बैड कोलेस्ट्रॉल को कम करने में भी मदद करते हैं। बेसन में मौजूद फोलेट हमारे आरबीसीज यानी रेड ब्लड सेल्स बनाने में मदद करता है, जिस वजह से अनीमिया जैसी समस्याएं कम होती है। तो ध्यान रखें, आप बेसन का नियमित रूप से, बहुत ज़्यादा या बहुत कम नहीं, बट जितना बताया गया है उतना सेवन नियमित रूप से कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपको हेल्थ बेनिफिट्स पूरी तरह बेसन के मिल सकते हैं। पर अगर आपको कुछ पचन रिलेटेड समस्या हो या पेट फूला फूला लग रहा हो तो आप इसका कंजम्पशन ज़रूर कम कर दें, जिसकी वजह से आपको दूसरी शारीरिक तकलीफ़ें ना हो। Thank you.
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।